Welcome back to Physics Forum. आज का वीडियो Archive Series पे बेस्ड है और आज हम लोग JEE Advanced 2017 का एक बहुत अच्छा प्रॉब्लम डिस्कस करने जा रहे हैं जो कि Centre of Mass के कॉन्सेप्ट पे बेस्ड है। तो इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए वीडियो को एंड तक देखिएगा। But before I start, don't forget to like, share and subscribe to my channel. So with this let's get started. तो सबसे पहले जो प्रॉब्लम का स्टेटमेंट है उसको देखते हैं। Consider regular polygons with number of sides n, 3, 4, 5 etcetera as shown in figure. यहाँ पे तीन अलग अलग पॉलीगन का डायग्राम बना हुआ है, क्वेश्चन में दिया हुआ है ये। जैसे ये ट्रायंगल है, ये स्क्वायर है, ये रेगुलर पेंटागन है, है ना। The centre of mass of all the polygons is at height h from the ground. और जिसका भी इसका जो Centre of Mass है हर एक डायग्राम में, जैसे ये ट्रायंगल है तो इसका जो Centre of Mass है उसका हाइट दिया हुआ है ग्राउंड से, ये ग्राउंड लेवल है, इससे हाइट दिया हुआ है। यहाँ भी हाइट दिया हुआ है Centre of Mass का, स्क्वायर का जो है, और यहाँ पे जो रेगुलर पेंटागन है उसका जो Centre of Mass है उसका हाइट दिया हुआ है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, ठीक है। They roll on a horizontal surface about the leading vertex without slipping and sliding as depicted. और ये इस सरफेस पे they they are rolling without slipping, मतलब कहीं भी स्लिपिंग या स्लाइडिंग नहीं है। तो हमें बताना है कि maximum increase in height of locus of centre of mass for each polygon इस डेल्टा अगर है तो डेल्टा जो है वो एन और एच पे कैसे डिपेंड करेगा। एन यहाँ पे नंबर ऑफ जो साइड्स होगा पॉलीगन का वो है, और एच जो है ये जो Centre of Mass का हाइट है विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, है ना। तो हमारे पास सिर्फ चार ऑप्शंस है, तो इसको कैसे अप्रोच करेंगे, ठीक है। तो अगर हमें मैक्सिमम हाइट देखना है कि ये Centre of Mass कितना मैक्सिमम हाइट गेन करेगा विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, तो सबसे पहले हमें ये सोचना पड़ेगा कि ऐसा कब होगा। नहीं, अगर ये Centre of Mass, जैसे अभी ये ग्राउंड के रिस्पेक्ट में ये हाइट एच दिया हुआ है, तो Centre of Mass जब मैक्सिमम हाइट गेन करेगा विथ रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, तो ऐसा कब होगा, ठीक है। इस चीज़ को समझते हैं। जैसे मान लीजिए मैंने ट्रायंगल, ये ट्रायंगल लिया हमने ए बी सी, तो ये अभी बी सी जो है ये ग्राउंड लेवल पे है, ठीक है, ये इनिशियल हाइट एच है। तो अब ये मान लीजिए ऐसे रोटेट होगा, ऐसे रोटेट हुआ है, है ना। अगर ये मैक्सिमम हाइट गेन कर रहा है तो ऐसे रोटेट होगा, तो अगर रोटेट हो रहा है तो जब ये मैक्सिमम हाइट गेन करेगा तो ये जो एल आप देख रहे हैं, तो जब ये एल बेसिकली इस जी सी जो है, ये जो जी सी लेंथ है, जी Centre of Mass को रिप्रेजेंट कर रहा है और सी इसका एक वर्टेक्स है, तो जब ये जी सी इस ग्राउंड लेवल के परपेंडिकुलर हो जाएगा, नहीं, तब ये मैक्सिमम हाइट गेन कर लेगा। इसका जो Centre of Mass है ये बेसिकली Centre of Mass हो गया, ये मेरा Centre of Mass है, ये जी मेरा Centre of Mass है। तो जब ये जीसी लाइन ग्राउंड के रिस्पेक्ट में बिल्कुल परपेंडिकुलर हो जाएगा, जैसे ये मेरा ग्राउंड लेवल है, यहाँ पे जस्ट परपेंडिकुलर हो गया, तब ये मेरा मैक्सिमम हाइट गेन कर लेगा, राइट। तो अगर हम यहाँ देखें कि ये कितना राइज कर गया है Centre of Mass, यहाँ अगर हम डेल्टा देखें तो डेल्टा बेसिकली ये एल है और यहाँ पे एच है, तो ये कितना हो जाएगा एल माइनस एच। अब क्या हम एल को एच के टर्म में रिप्रेजेंट कर सकते हैं? तो जैसे यहाँ पर ट्रायंगल है तो ट्रायंगल है तो यहाँ पे ये पाई बाय सिक्स होगा, ये वाला जो एंगल होगा ये एंटायर सिक्सटी होता है तो ये थर्टी होगा, थर्टी होगा तो ये पाई बाय सिक्स होगा। अब ये पाई बाय सिक्स होगा तो ये पाई बाय थ्री होगा। हमने ये एंगल इसलिए लिया ताकि हम एच और एल को कोरिलेट कर सकें, ठीक है। तो यहाँ पर एल जो होगा तो यहाँ पे क्या लिखेंगे, अब यहाँ पर कॉस पाई बाय थ्री जो है, cos pi by three, cos pi by three base तो एच हो गया बाय हाइपोटेन्यूज, तो ये एल हो गया, तो एल होगा h by cos pi by three, correct. तो ये वैल्यू रख दें यहाँ पर, तो h by cos pi by three minus h, ये आ गया, करेक्ट। सिमिलरली अगर हम अगर स्क्वायर के लिए देखें, ठीक है, हमें एक बार और ट्राई करना पड़ेगा स्क्वायर के लिए, मे बी हमें कुछ पैटर्न मिल जाए और वहां से हम लोग आंसर कंक्लूड कर सकें, राइट। तो अगर हम सेम मेथड स्क्वायर के लिए यूज करें तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ जो डेल्टा होगा, राइज जो होगा, अगेन ये एल होगा, सेम लॉजिक से जो सीजी होगा ये ग्राउंड लेवल के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर होना चाहिए, ये लाइन जो है, ठीक है। तो ये लाइन जो होगा ग्राउंड के रिस्पेक्ट में परपेंडिकुलर होगा, तब ये इसका जो Centre of Mass है वो मैक्सिमम हाइट गेन करेगा। तो यहाँ पर जो गेन होगा Centre of Mass के हाइट में, वो अगेन एल माइनस एच होगा। अच्छा, यहाँ पे क्या होगा, ये पाई बाय फोर क्योंकि स्क्वायर है तो ये पाई बाय फोर हो जाएगा, ये पाई बाय फोर, तो यहाँ भी पाई बाय फोर। अगेन हम <clears throat> कॉस पाई बाय फोर लेंगे जो कि एल और एच को कोरिलेट करता है, तो कॉस पाई बाय फोर कितना होगा, बेस बाय हाइपोटेन्यूज, तो एल होगा h by cos pi by four, नहीं तो यहाँ ये वैल्यू रख दिया जाए तो h by cos pi by four minus h, correct. अब हम यहाँ पर एक पैटर्न देख सकते हैं, जैसे यहाँ पर ट्रायंगल था तो यहाँ पर जो एंगल था ये कोसाइन के साथ जो एसोसिएटेड था वो पाई बाय थ्री था, यहाँ पे थ्री साइड्स था तो यहाँ पे थ्री आ गया। यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे फोर साइड्स है तो यहाँ पर ये जो एंगल है बाय फोर आ गया। तो क्या हम इस रिजल्ट को जनरलाइज कर सकते हैं for n number of polygons के लिए? डेफिनेटली। तो अगर for n number of polygons, for n number of regular polygons, यहाँ पे जो भी है रेगुलर पॉलीगन्स मतलब सबके सब साइड्स होंगे यहाँ पे सेम होंगे, right. For n number of regular polygons अगर हम लिखें तो यहाँ पर जो एल होगा, एल कितना हो जाएगा, h by cos pi by n हो जाएगा, करेक्ट। तो जो राइज होगा Centre of Mass के हाइट में, अगेन एल माइनस एच करेंगे, so h by cos pi by n minus h, या एच कॉमन ले ले तो one by cos pi by n minus one, ठीक है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा option number D. Interesting. So, uh, that's all for this video. Archive series के नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर मिलेंगे एक नए इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम के साथ। Till then take care, good bye.